आज मैंने सोचा क्यों ना आज हम एक नई रेसिपी बनाएं, वो भी ब्रेड से, जल्दी बन के तैयार हो जाए और साथ ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगे। तो चलिए बनाते हैं इसे जल्दी से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। इस रेसिपी को बनाने के लिए एक आलू लेंगे, उसे अच्छे से छीलकर धोकर इसे हम ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट किया हुआ आलू हमारा तैयार है। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे, आधा चम्मच सौंफ डाल देंगे, आधा चम्मच राई डालेंगे और साथ ही आधा चम्मच हम यहाँ पे जीरा डाल देंगे। और इन सब के साथ ही हम यहाँ पे दो हरी मिर्च बारीक काट के डालेंगे। थोड़ी देर हरी मिर्च को पकने देंगे, उसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब साथ में हम यहाँ पे एक टमाटर डालेंगे और हमने जो ग्रेट किया हुआ आलू है वो डाल देंगे। इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ी देर के लिए इन्हें पकने देंगे। यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अगर आपके पास और कोई सब्जी है तो वो भी डाल सकते हो। अब मसाला में हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इन सभी मसालों को हम थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। दो मिनट बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि सब्जी हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे वापस से हम चला लेंगे। अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो ये हमारी चटपटी फीलिंग बनके तैयार हो चुकी है। इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। एक बर्तन में दो छोटी चम्मच गेहूं का आटा लेंगे, उसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और पानी डालकर इसका एक पतला घोल बनाकर हमें तैयार करना है। आटे की जगह आप यहाँ पे मैदे का भी यूज़ कर सकते हो। बैटर भी हमारा तैयार है, इसे हम साइड में रखेंगे। अब हमने दो ब्रेड को मिक्सी के जार में डालकर इनका ब्रेड क्रम्स बना लिया है। इसका यूज़ हम आगे रेसिपी में करेंगे। यहाँ पे मैंने दो से तीन ब्रेड लिए हैं। एक ब्रेड लेंगे और हमने जो चटपटी फीलिंग बनाई है वो इसके ऊपर रखकर अच्छे से फैला लेंगे। इस तरह से ब्रेड को तैयार करके आप इसे ऐसे भी खा सकते हो, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। लेकिन हम इस ब्रेड के चार भाग करेंगे क्योंकि हम ब्रेड का एक नया नाश्ता बनाने वाले हैं। इसी तरह से हम बाकी के ब्रेड को भी बना के तैयार कर लेंगे। अगर सुबह कुछ भी समझ में ना आए तो इस तरह से ये नाश्ता बनाकर आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हो। सारे पीस हमारे बनके रेडी हो चुके हैं। अब हम एक पीस को लेंगे और हमने जो गोल बनाया है उसके अंदर हम अच्छे से डिप कर देंगे और ब्रेड क्रम्स के अंदर अच्छे से कोट करना है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो उनके अंदर हम इन पीस को फ्राई कर देंगे। पहले हम तेल को हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे।
उसके बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें उलटते पुलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। इन्हें फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ दो मिनट में बनके ये तैयार हो जाते हैं। अगर आप चाहो तो यहाँ पे शैलो फ्राई भी कर सकते हो। ये नाश्ता हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसी तरह से बाकी का नाश्ता बनाकर हम रेडी कर लेंगे। बहुत ही जल्दी बनने वाला नाश्ता है ये। छोटी मोटी भूख में इस नाश्ते को आप बना सकते हो। इनका कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है, इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। ये नाश्ता दिखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो ये लीजिए फ्रेंड, सारा नाश्ता हमारा बनके रेडी हो चुका है। इन्हें आप हरी चटनी या फिर टमाटर सॉस के साथ खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं और अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.